कमलनाथ सरकार में नर्मदा न्यास के अध्यक्ष कंप्यूटर बाबा और पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह के छोटे भाई लक्ष्मण सिंह के बीच तकरार हो गई है। कांग्रेस विधायक ने कंप्यूटर बाबा को फर्जी बाबा करार दिया। देखिए एक खास रिपोर्ट।
मध्य प्रदेश की कमलनाथ सरकार में फिलहाल कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। कभी सिंधिया और कमलनाथ के बीच तकरार सामने आती है तो कभी सरकार को समर्थन दे रहे विधायक मंत्रियों पर आरोप लगाते हैं। इसी बीच कंप्यूटर बाबा और कांग्रेस विधायक लक्ष्मण सिंह के बीच भी तकरार देखने को मिली है। कंप्यूटर बाबा के बयान पर पलटवार करते हुए विधायक लक्ष्मण सिंह ने बाबा को फर्जी करार दे दिया है। कंप्यूटर बाबा के बयान को लक्ष्मण सिंह ने मतदाताओं का अपमान कह दिया है।
अगर कंप्यूटर बाबा ये कह रहे हैं कि मैं अनर्गल बात कर रहा हूँ तो ये अपमान मेरा नहीं है, ये अपमान उन महान मतदाताओं का है जिन्होंने मुझे पाँच बार लोकसभा में, तीसरी बार विधानसभा में चुना है। तो उनसे यही कहना है कि जो जनता है उसका अपमान न करें।
वहीं पार्टी को नसीहत देते हुए लक्ष्मण सिंह ने कहा कि ऐसे ही फर्जी बाबाओं के चक्कर में कांग्रेस पहले चुनाव हारी थी। यदि फर्जी बाबाओं को साथ लेकर कांग्रेस आगे बढ़ी तो भविष्य में भी कांग्रेस को भारी नुकसान होगा। आज के शिक्षित समाज में फर्जी बाबाओं की कोई आवश्यकता नहीं है। कांग्रेस की आड़ में कंप्यूटर बाबा अपना खेल खेलना बंद करें तो ज्यादा अच्छा होगा।
इस तरह के जो फर्जी बाबा होते हैं उनसे कांग्रेस को पूर्व में भी बहुत नुकसान हुआ है, और कांग्रेस अगर ऐसे फर्जी बाबाओं को साथ रखेगी तो भविष्य में भारी नुकसान होने की पूरी संभावना है। और जलपुरुष राजेंद्र सिंह जी ने जो कंप्यूटर बाबा के बारे में कहा था वो मुख्यमंत्री की मौजूदगी में कहा था कि इस शिक्षित समाज में फर्जी बाबाओं की कोई जगह नहीं है। जो साधु संत है, जो तपस्या करते हैं, जो, जो सही मायने में संत हैं, उनको दुनिया मानती, मैं भी मानता हूं, पर इस तरह के बाबा जो हैं उनको शिक्षित समाज कभी स्वीकार नहीं करेगा। वो अपना खेल खेलना बंद करें, नहीं तो ये पार्टी को ही नुकसान होगा।
दरअसल एक दिन पहले गुना पहुँचे कंप्यूटर बाबा ने विधायक लक्ष्मण सिंह पर कटाक्ष करते हुए उन्हें अनर्गल बयानबाजी करने वाला बताया था। इस पर अब चाचौड़ा से कांग्रेस विधायक लक्ष्मण सिंह के तीखे तेवरों ने कंप्यूटर बाबा के सामने चुनौती पेश कर दी है। कुल मिलाकर विधायक बनाम बाबा की लड़ाई में शब्दों की धार अब काफी तीखी हो गई है। Bureau report, MP news, Bhopal.